Hello my dears, how are you? I hope you will fit and fine. तो अभी तक हमने तीन चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। First one is the shape of India and the northern mountain and northern plains. Today we are going to discuss about chapter number 4, Western Desert. Okay, तो आज हम लोग पढ़ेंगे जो हमारा पश्चिम का रेगिस्तान है, मरुस्थल है, उसके बारे में। Class 4 chapter number 4। Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The land of loose sandy soil having very less or no vegetation is called the desert. What is desert? Desert होता क्या है? रेगिस्तान होता क्या है? क्या होता है? एक ऐसी जमीन ऑफ लूज सैंडी सॉइल, जहां की मिट्टी कैसी रेतीली और लूज ढीली होती है, and having very less और नो वेजिटेशन, या तो बहुत कम या वनस्पति ना के बराबर होती है, उस क्षेत्र को हम डेजर्ट कहते हैं, रेगिस्तान कहते हैं। The desert region in India lies toward the south west of the northern plains. Bharat में रेगिस्तान कहाँ पे है? भारत में रेगिस्तान जो उत्तरी मैदान है उसके दक्षिण पश्चिम में है, south west of the northern plains. It is called the Thar desert. इसको थार डेजर्ट कहते हैं। This desert cover the most part of the western Rajasthan. और ये जो डेजर्ट है ये अधिकतर हिस्सा पश्चिमी राजस्थान का कवर करता है। मीन्स ये डेजर्ट पश्चिमी राजस्थान में पड़ता है। The world largest, the world's oldest mountain range Aravalli lie in the eastern border of the Thar desert. Okay, world की जो सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाएं हैं, oldest mountain range, okay, world's oldest mountain range, पूरे वर्ल्ड की जो सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाएं हैं कौन सी हैं? अरावली। और ये कहाँ पड़ती हैं? थार डेजर्ट के पूर्वी किनारे पे। ओके, जो आपका थार डेजर्ट है, थार रेगिस्तान है, उसके पूर्वी किनारे पे वर्ल्ड की, पूरे विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखलाएं अरावली स्थित है। Okay, deserts are form due to excessive soil erosion. Deserts बनते क्यों हैं? Excessive soil erosion and scanty rainfall over the years. मिट्टी के इरोजन के कारण और बहुत लंबे समय तक वर्षा न होने के कारण, पानी की कमी के कारण रेगिस्तान बन जाते हैं।
The weather in these sandy regions remain dry. ये जो रेतीले क्षेत्र होते हैं, यहाँ का जो वेदर होता है वो कैसा रहता है? ड्राई, सूखा and hot. Most of the year, पूरे साल इन क्षेत्रों का जो वेदर होता है वो सूखा और गर्म रहता है। There is no और वेरी लिटिल वेजिटेशन, यहाँ वनस्पति या तो नहीं होती है या बहुत कम होती है। इन दिस रीजन, इन क्षेत्रों में वेजिटेशन या तो नहीं होती है और या तो बहुत लेस होती है। Some parts of the desert are rocky too, रेगिस्तान के कुछ हिस्से रॉकी भी हैं, पथरीले हैं। Due to lack of vegetation and loose sandy soil, वनस्पति के कमी के कारण और लूज सैंड सॉइल होने के कारण sand storms are very common here. तो यहाँ सैंड स्टॉर्म्स आते रहते हैं, ठीक है, चूंकि लूज है तो इसको आसानी से उड़ा सकते हैं, ठीक है, तो इसीलिए, और वनस्पति भी नहीं है तो यहाँ पे सैंड स्टॉर्म्स बहुत अधिक आते हैं। These storms form small hills of sand, और ये स्टॉर्म क्या करते हैं, रेत की छोटी-छोटी पहाड़ियाँ बनाते हैं, which are called sand dunes, जिनको सैंड ड्यून्स कहा जाता है। समटाइम्स पीपल और camels get buried under these sand dunes. कई बार क्या होता है, कुछ लोग या जो जानवर ऊंट जिसको पाला जाता है और डेजर्ट का शिप, रेगिस्तान का जहाज जिसे कहा जाता है, तो इन्हीं सैंड ड्यून्स के नीचे कई बार कुछ लोग और जैसे ऊंट जैसे जानवर क्या होते हैं, दब जाते हैं, बरीड हो जाते हैं। The summers are extremely hot and dry in desert. गर्मियाँ एक्सट्रीमली हॉट, बहुत अधिक गर्म होती हैं, एंड ड्राई इन डेजर्ट। रेगिस्तानों में जो गर्मियाँ होती हैं बहुत ही गर्म और सूखी, नम नहीं होती हैं। The days are warm and nights are cold in winters. सर्दियों में जो दिन होते हैं वो गर्म होते हैं, and nights are cold in winters, ठीक है, और सर्दियाँ रातें कैसी होती हैं, ठंडी होती हैं। It rains rarely here, वर्षा यहाँ बहुत ही कम, बहुत ही दुर्लभ है। That is why there are very less trees and shrubs, इसलिए यहाँ पेड़ पौधे या झाड़ियाँ बहुत कम है। Only those plants grow here which need very less water, यहाँ सिर्फ वही पेड़ पौधे उगते हैं जिनको बहुत ही कम पानी की आवश्यकता होती है, जैसे कैक्टस, थॉर्नी बुशेस, कीकर एंड बबूल। ये कुछ ऐसे पेड़ हैं जिनको कम पानी की रिक्वायरमेंट होती है, आवश्यकता होती है, इसलिए ये पेड़ पौधे ऐसे क्षेत्रों में उग जाते हैं।
Mostly the camel is use for transportation desert. अधिकतर ऊँट को ही यातायात के साधन तौर पे यूज किया जाता है। There is no permanent river in desert. यहाँ कोई भी स्थान, स्थायी नदी नहीं है। So there is always shortage of water in this region. इसलिए हमेशा इस क्षेत्र में पानी की कमी रहती है। Shortage of water in this region. चूँकि यहाँ कोई भी स्थायी नदी नहीं है इसलिए हमेशा यहाँ पानी की कमी रहती है। At some places people walk long distance to fetch drinking water. कुछ स्थानों पे तो लोगों को बहुत दूर पानी भरने के लिए जाना पड़ता है। At some places the ground water reaches the surface of the earth through springs. और कई बार क्या होता है, स्प्रिंग्स के माध्यम से जो ग्राउंड वाटर होता है वो अर्थ की सरफेस तक पहुँच जाता है। People grow crops, palm trees and grass etc at such places. और जहाँ पे स्प्रिंग्स के थ्रू पानी पृथ्वी की सतह पे आ जाता है, ऐसे स्थान पे लोग क्या कर लेते हैं, कुछ फसलें उगा लेते हैं, पाम ट्रीज उगा लेते हैं और ग्रास उगा लेते हैं। These places are called oasis. और ऐसे प्लेसेस को ओएसिस कहा जाता है। ठीक है, you can see these are sand dunes. ये छोटी छोटी जो पहाड़ियाँ बन जाती हैं, these are called sand dunes. Okay, and I will show you western desert. This is your western desert which is lie in western part of Rajasthan. ठीक है, तो ये हमारा रेगिस्तान है जो राजस्थान के पश्चिमी हिस्से में पड़ता है। So it is all about today. I hope you will read and repeat so that you can understand very well. If you have any problem, please comment in your comment box. You are most welcome.